आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे आलू का भरता तो मैं सबसे पहले नमबर एक का भरता यह मैंने आलू रख दिया है और इसमें हम डालेंगे अद्रग यह ग्रेट अद्रग डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे हरा धनिया और यह लैसुन जिसको मैंने इसको भी ग्रेट किया है और इसमें हम डालेंगे यह नमग काला नमग इसको डाल दिया है अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची और जीरा पाउडर लेजे इसको हम मिक्स कर देंगे यह भरता बनके तैयार हो गया है आप अपने रिकॉर्डिंग आप जैसा तीखा यह नमक जैदा जैसा खाते हों आप ऐसा बना लेंग और इसमें हम डालेंगे यह थोड़ा सा कुटा हुआ लाल मिर्ची अच्छा यह बनके तैयार हो अब हम भरता नंबर दू पर चलते हैं यह नंबर दू का है तो इसमें हम डालेंगे यह नमक मसाला नमक है देखी यह मसाला नमक मैंने इसमें डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ही प्याच देखी हरा धनिया अदरग टमाटर यह कुमी मैंने इसमें डाल दिया है अब इसको हम मिक्स कर देंगे और इसमें हम डालेंगे यह हरी मिर्ची यह वनकी तयार हो गया है नमबर दू का देखिए इसमें जीरा पाउडर टाल दिया है अब हम इसमें डालेंगे थोड़े सी कि मैंने एक पेंची इतनी हीन ले है और यह हरा धनिया गया इसमें और हरी मिर्ची और यह कमाडर करता नमर चार है तो देखिए इसमें मैंने मसाला नमक डाल दिया है और मैंने यह तड़का बनाया है तो यह तड़के वाला है मैंने इसमें तड़का मिला दिया है और नमा में डालना तड़का है अद्रक का लैसुन का हरी मिर्ची और प्याज यह मेरी चार तरह के बत तैयार हो गया है अब इसमें हम डाल लेंगे धनिया हरी धनिया डाल दी मैंने तो लिजी आपको मेरा वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना बूलें साइड में बेल आइकन है उसे जरूर दबा अब और यह भरता अपने बच्चों के साथ अन्ज्वाई कर सकते हैं जो प्याज नहीं और कम त्थी और प्याज नहीं खाता BinA जटमाटर भी एं और इसमें नहीं है धनिया दनीधल कि बाकी सब चीज़े और र लिख्लेक collection log ऐसा अम्न अर्ध करने ड़िन किया और हरी मिरट आपको मेरा वीडियो अच्छा लग और प्लीज ज़ेश करें तक में हो